Mandsaur सीतामऊ फाटक मुक्तिधाम शिवना नदी की पूजा अर्चना की मिर्ची बाबा ने शिवराज सरकार पर लगाए आरोप। Mandsaur की जीवनदायिनी शिवना नदी जवाबदारों की अनदेखी के चलते अब पूरी तरह नाले के रूप में तब्दील हो चुकी है, जिसको लेकर संगठनों ने कई बार विरोध प्रदर्शन भी किया और उसी के तहत आज आचार्य महामंडलेश्वर 1008 स्वामी वैराग्य नंदगिरी महाराज मिर्ची बाबा ने Mandsaur मुक्तिधाम क्षेत्र में पहुंचकर शिवना नदी में उतरकर उसके पानी से आचमन किया। वह शिवना मैया को चुनरी उड़ाकर शिवराज सरकार की सद्बुद्धि के लिए प्रार्थना की। इस दौरान मिर्ची बाबा ने कहा कि ना तो शिवना का जल आचमन योग्य बचा है और ना ही नर्मदा का। हमने शिवना की पूजा इसीलिए की है कि जो स्वच्छता का ढिंडोरा पीटते हैं उनकी आंखें खुले। स्वच्छता के नाम से करोड़ों रुपए डकार खाते हैं। ये जनता का पैसा है, इस पैसे को डकार नहीं यहाँ लगाया जाए। इस दौरान मिर्ची बाबा ने केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया पर भी निशाना साधा। मिर्ची बाबा ने कहा कि वे यहाँ आए और शिवना के जल से आचमन करके देखें, इसी वास्तविक स्थिति को देखें और शिवना नदी की क्या दुर्गति हो गई है उसे देखें। Mandsaur दौरे पर आए मिर्ची बाबा द्वारा मीडिया से चर्चा करते हुए तीन बजकर बीस मिनट पर शुक्रवार को बताया कि Mandsaur भगवान पशुपतिनाथ की शिवना नदी लगातार दिन पर दिन गंदी होती जा रही है और पूरी तरह शिवना नदी भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ चुकी है।
पूजा याचना इसलिए की गई है कि पूजा याचना के ऊपर वोट मांगने वाले, गाय पर तिलक लगा कर के वोट मांगने वाले, स्वच्छता का ढिंढोरा पीटने वाले, उनकी आंखें खुलें कि शिवना का पानी पीने लायक नहीं है। ये शिवना पर इतनी गंदगी हो रही है, इसके स्वच्छता के नाम से करोड़ों रुपए डकार जाते हैं। ये जनता का पैसा है, ये भारत की जनता का पैसा है, तो इस पैसा को डकारे नहीं, यहाँ लगाएं। और ये सनातन धर्म की पूजा करने का भारत के संतों को अधिकार है, भारत की जनता को अधिकार है। ये Mandsaur सनातन धर्म की नगरी पशुपति नाथ के नाम से जानी जाती है। इसको बदनाम करने का काम न करें, इसे स्वच्छ करने का काम करें।
शिवराज सिंह जी के लिए प्रार्थना की है, क्या प्रार्थना की गई है?
प्रार्थना ये की गई है कि वो धर्म के नाम पे पाखंड ना फैलाएं, इस शिवना को आकर के शुद्धिकरण करें। ज्योतिरादित्य सिंधिया जनता के प्रतिनिधि बनते हैं। मैं आज उनसे भी कहना चाहता हूँ, इस जिमना, इस शिवना की आचमनी करके तो देखें, वास्तु की स्थिति बताएं। और यही नहीं, मैं आज गौशालाएं भी घूम के आया हूँ, उसकी हकीकत पत्रिका वार्तालाप में रखूँगा पशुपतिनाथ के बाद में। अभी मेरी पत्रिका वार्तालाप होगी, उसमें सब कुछ रखूँगा। जय हिंद, जय भारत।